Hello guys, welcome to my channel. Guys, railway aspirant के लिए एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ आया है। अब से हर साल रेगुलर बेसिस पर रेलवे की रिक्रूटमेंट होगी। देखो, इसके बारे में बहुत चर्चा चल रहा था पहले से ही, बहुत अपडेट इधर उधर से मिल रहा था, पर अभी एकदम ऑफिशियल अपडेट मिल गया है कि रेलवे की रिक्रूटमेंट जो है हर साल रेगुलर बेसिस पे चलेगी। देखो, इसका प्रूफ आगे दिखाते हैं। ये रेलवे की जो ऑफिशियल अपडेट है, ईस्ट सेंट्रल रेलवे की ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है वो है। देखो, इसमें जो नीचे इधर भी लिखा भी गया है कि ये this is the official this is the official Twitter handle of East Central Railway. तो ये कंफर्म है कि ऑफिशियल वेब पे, ट्विटर पेज है, राइट। देखो, इसमें थोड़ा नीचे जाओगे, ये आ, आप भी सर्च करके ट्विटर में जाके देख सकते हो। ऐसा नहीं है कि बस मैं ही आ, मेरे पास ही ये है, सब देख सकते हैं। तो देखो, इधर जाओगे तो आ, हाँ, तो इधर एएनआई जो आ, हिंदी न्यूज़ आ, जो आ, जो रिपोर्ट है, जो न्यूज़ चैनल है, उसमें से ये अपडेट गया है, अपडेट मिला है जो ईस्ट सेंट्रल रेलवे रिपोस्ट किया है, right. East Central Railway reposted ANI Hindi news, right. तो इसमें देखोगे, इसमें लिखा गया है, एकदम हिंदी में भी है, इंग्लिश में भी है। तो इंग्लिश में भी पढ़ के सुनाता हूँ किस क्या क्या लिखा गया है। देखो, Patna Bihar, East Central Railway GM Anil Kumar Khandelwal said. Anil Kumar sir ने क्या बताया, देखो, railway has recently completed new employment process 1.5 lakh post. मतलब 1.5 लाख पोस्ट में रिसेंटली कंप्लीट किया है रेलवे रिक्रूटमेंट प्रोसेस, जिसमें से एनटीपीसी, ग्रुप डी, फिर एएलपी टेक्नीशियन, फिर आरपीएफ, आइसोलेटेड कैटेगरी सब है इसमें। Now it has started new process, अभी न्यू प्रोसेस शुरू हुआ है। Railway now plans to conduct regular recruitment every year. देखो, बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है ये। अभी क्या पिछले बार क्या 2018 में रिक्रूटमेंट हुआ था, उसके बाद फिर 2024 में लगभग से सिक्स ईयर बाद निकला है। तो इसमें क्या अपडेट दिया गया है कि अब से रेगुलर बेसिस में हर साल रिक्रूटमेंट होगी, right. The aim is to bring vacancies as the infrastructure and operations of railway is growing. मतलब रेलवे की जो ढांचा है अभी ये बहुत डेवलप करनी है और ये रेगुलर कर, हो रहा है। इसके वजह से ये जो रेलवे की एम है वो ये है। तो इसके वजह से अभी vacancies in new category categories will be filled annually. Regular मतलब मेनी कैटेगरीज, जिसमें से वही एएलपी, टेक्नीशियन, आरपीएफ सब है, एनटीपीसी, ग्रुप डी, जितना भी रेलवे की पोस्ट निकलती है वो सब अभी एनुअली चलेगी, ठीक है। टुवर्ड्स this and, ये सब देखते हुए recruitment of 5696 ALP loco pilot post has been started. मतलब ये जो गोल है, ये गोल को देखते हुए अभी बस ये जो 5696 जो पोस्ट है, ये इसका शुरुआत हो चुका है। मतलब ये जो 5696 जो 5600 जो वैकेंसीज है, ये अगले एक साल के लिए, ये ध्यान में रखो। ये क्या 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 कहा गया है इधर, इधर कहा गया है ये जो Recruitment of 5696 5600 ALP has been started, मतलब टुवर्ड्स this and, मतलब ये जो वैकेंसीज है एक साल के लिए है ये, अभी अगले साल न्यू वैकेंसीज निकलेगा। देखो इसके बारे में क्या लिखा है, दे, अ, क्या लिखा है, दे द दे मतलब applicants are invited every year, मतलब एवरी ईयर हर साल इनवाइट एप्लीकेशन, एप्लीकेंट जो रेलवे एस्पिरेंट है वो एप्लीकेशन कर पाएंगे, ठीक है। अपॉर्चुनिटीज will be available, मतलब एवरी ईयर आपको अपॉर्चुनिटीज मिलेगी, right. If due to some reason, किसी भी कारण they fail, मतलब आप एस्पिरेंट जो है जब एग्जाम देंगे वो अगर फेल होंगे the current year, अभी इस मतलब 2024 में फेल होंगे, मतलब स-, ये तो कंफर्म है सब क्वालिफाई नहीं करेंगे, इसमें से ओनली 5696 वैकेंसी है, तो जो ड्यू है जो बाकी रहेगी रहेगा वो क्या है, they can appear in the, uh, in the exam again in the next year, मतलब अगले साल 2025 में फिर वैकेंसीज आएगी, एएलपी में, फिर टेक्नीशियन में, सब, सब कैटेगरी, मेनी कैटेगरीज में अगले साल वैकेंसीज आएगी, तो अगले साल आप अप्लाई कर सकते हैं। Therefore, uh, there will be, therefore, uh, therefore there will be no gap for next year, next opportunities. देखो क्या लिखा गया है कि इधर कोई भी, therefore there will be no gap for the next opportunities, मतलब कोई भी गैप नहीं रहेगा नेक्स्ट ईयर रिक्रूटमेंट में, ठीक है। देखो ये एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है आपके लिए कि ये जो 5600 के आसपास जो वैकेंसीज है ये ओनली 2024 के लिए, ट्वेंटी टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव में फिर से वैकेंसी आएगी, राइट। तो ये ध्यान में रखो। तो इस हिसाब से जो वैकेंसी निकला है बहुत अच्छा खासा वैकेंसी है आप लोगों के लिए, ठीक है। अभी इनका जो, अ, वीडियो है वो थोड़ा देख लो।
Sir, what notification railway had issued for the recruitment service policy, sir, this year?
Railway has recently completed employment process for 1.5 lakh post. Now it has started new process. Railway plans to now bring vacancies on regular basis every year, practically every year, because infrastructure and operations of railway are increasing every year. Vacancies in multiple categories will be filled yearly basis. The recruitment of 5,696 ALPs loco pilots have already started in this direction.
So now onward, the applicant can apply every year for the railway job, sir.
Yes, definitely they will have opportunity every year.
So how big opportunity for the applicant, sir? How big this is decision is from by the railway side, sir?
Now it will be beneficial for all the students. They can appear every year, vacancies will come every year. In case due to some reason they are unsuccessful in the current year, they can again appear in the next year. So it, there will not be gap of 2 years, 3 years for the next opportunity in railways. So it will be good for the students.
So what will be the first dates of applying for this, sir?
First notification of 5,696 loco pilots is already issued on 20th January of this month.
And
तो देख ली, अभी देखो ये आपके लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। उ-, अ, एकदम उम्मीद बनाए रख-, रखना, प्र-, प्रिपरेशन की तरफ ध्यान दो, ज़्यादा फोकस करो प्रिपरेशन की तरफ, ठीक है। इधर उधर चीज़ से इम्पोर्टेंट है कि प्रिपरेशन, तो अच्छे से प्रिपरेशन करो। इस बार सबसे, अ, उम्मीद तो है इस बार सबका हो जाएगा। अगर इस बार नहीं होगा तो ये जो वैकेंसीज है, ये वैकेंसीज इस साल के लिए है ओनली, अगले साल फिर से न्यू रिक्रूटमेंट होगा, ठीक है। तो ऐसा देखो वैकेंसी इधर क्यों कम है ये थोड़ा समझना पड़ेगा कि इस हिसाब से जो देखा गया है कि अगले एक साल के लिए अगर ये वैकेंसी हो तो काफ़ी वैकेंसी है। अगर अगले इस, अ, जो ऑफिशियल अपडेट है इस हिसाब से देखा जाए तो ये वैकेंसी अगर एक साल के लिए है तो ये बहुत मतलब अच्छा खासा वैकेंसी है, ठीक है। तो ये थोड़ा, अ, समझ के प्रिपरेशन की तरफ ध्यान दो। देखो अल्टीमेटली प्रिपरेशन ठीक नहीं रहेगा तो जो भी हो कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। नौकरी क्योंकि जितना भी जल्दी हो सके ये सब के लिए भलाई है, तो ज़्यादा फोकस करो प्रिपरेशन की तरफ, अच्छे से पढ़ाई करो, राइट। तो मे-, अगर ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि सबको पता चले इसके बारे में, कोई उम्मीद, अ, सबका उम्मीद बने रहे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.